हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से हम virtual keyboard का इस्तेमाल कर सकते हैं। virtual keyboard का इस्तेमाल हम अपने ट्रांजैक्शंस को छुपाने के लिए करते हैं, जैसे कि हम ऑनलाइन बैंकिंग करते हैं, ऑनलाइन पेमेंट्स करते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट से कुछ ख़रीदते हैं। हम मोबाइल से भी ख़रीदते हैं, वहाँ पर भी कीपैड होता है। हम लैपटॉप से ख़रीदते हैं, वहाँ पर भी कीपैड होता है, और हम डेस्कटॉप से भी ख़रीदते हैं तो वहाँ पर भी कीपैड होता है। जहाँ पर कीपैड होता है वहाँ पर की लॉगर नाम का एक मेलवेयर भी हो सकता है। मैं आपको बता दूँ, ANTIVIRUS अगर हम इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो की लॉगर जो एक प्रोग्राम होता है, जो एक मेलवेयर होता है, जो एक वायरस होता है, वो हमारे सिस्टम के फिजिकल कीबोर्ड्स जो होते हैं वहाँ पर जाके छुप जाता है और हम जो कीज़ एंट्री करते हैं, जो स्ट्रोक्स हम देते हैं, वो सारे के सारे वो कैप्चर करता है, रिसीव करता है और जिस आका ने उसे हमारे सिस्टम में सेंड किया है उस आका तक वो पहुँचा देता है। इस तरह से हमारे जो पासवर्ड्स है और यूज़र आईडीज़ है वो हैक हो जाते हैं और हमारे ट्रांजैक्शंस ऑटोमेटिकली कंप्लीट होने लगते हैं और हमारे अकाउंट्स खाली होने लगते हैं। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए आज मैं आपको सिंपल सा तरीका बताने वाला हूँ, वहाँ पर हम जाकर किस तरह से virtual keyboard का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, मैं एक ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करके आपको दिखा रहा हूँ। मैं यहाँ पर 500 रुपीज़ ऐड करूँगा और virtual keyboard का इस्तेमाल करूँगा। मैं इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि मेरे सिस्टम में अभी की लॉगर है। की लॉगर एक वायरस होता है, आप ये ध्यान रखना। आप बहुत लोग ANTIVIRUS का इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें तकरीबन पता होता है कि एंटी की लॉगर से वो लोग परिचित होते हैं। वो जो एंटी की लॉगर होता है वो ANTIVIRUS में एक फीचर्स होता है, वो की लॉगर जो भी परफॉर्म करते हैं टास्क, अपने जो बुरे काम करते हैं अपने सिस्टम में आकर, उन कामों को ये क्या करते हैं, छुपा देते हैं, होने नहीं देते हैं, यानी कि डोमिनेट करते हैं, है ना, न्यूट्रल कर देते हैं। एंटी की लॉगर, ठीक है, की लॉगर के कामों को बर्बाद कर देता है। तो एंटी की लॉगर ANTIVIRUS में होता है। अगर आप लोग ANTIVIRUS यूज़ कर रहे हैं तो आपको ज़रूर पता होगा कि एंटी की लॉगर क्या होता है, ठीक है। फिलहाल एंटी की लॉगर अगर आपके सिस्टम में नहीं है और की लॉगर का होने का भी खतरा है तो कोई बात नहीं, हम virtual keyboard का इस्तेमाल करेंगे। virtual keyboard का इस्तेमाल करने से होता क्या है कि जो हम फिजिकल कीबोर्ड में जो भी स्ट्रोक्स देते हैं, जो भी कीज़ ऐड करते हैं, वो क्या होते हैं, फिजिकली होते हैं एक्चुअली। और virtual keyboard में जब हम ऐड करते हैं वो कहीं पर भी नहीं होते, वो की लॉगर को भी नहीं दिखते हैं। तो इसलिए हम virtual इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करने से हम जो यूज़र आईडी इंसर्ट करेंगे, जो पासवर्ड हम यहाँ पर इंसर्ट करेंगे, वो बिल्कुल भी की लॉगर को पता नहीं चलता है। जैसे कि यहाँ पर अगर मान लो मैं एक बार अभी कीबोर्ड से टाइप करता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया इस तरह से कीबोर्ड से, तो अब क्या है वो स्टोर हो चुका है। मैं क्योंकि मैंने फिजिकल कीबोर्ड में उसे इंटर किया है, तो अगर की लॉगर है मेरे सिस्टम में, वायरस है, तो वो क्या करेगा, उसे कैप्चर करेगा, ठीक है। और अपने जिसने भी उसे सेंड किया है, हमारे सिस्टम में डाला है, वहाँ तक उस एंड पॉइंट तक वो पहुँचा देगा इस इंफॉर्मेशन को, ठीक है। तो ये सब चीज़ से बचने के लिए बैंक्स होते हैं वो virtual keyboard ऑलरेडी प्रोवाइड करते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं। अगर नहीं भी करते हैं तो अब आप अपने सिस्टम में भी virtual keyboard का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैं यहाँ पर अभी डाल लेता हूँ, जैसे कि मैं इंसर्ट कर लेता हूँ। ओके, मैंने यहाँ पर यूज़र आईडी डाली है। अब मैं यहाँ पर पासवर्ड डाल लेता हूँ। अगर आप virtual keyboard रहते हुए भी अपने फिजिकल कीबोर्ड से इंसर्ट करोगे तो डेटा चोरी होने का खतरा है, ध्यान रखना। ये चीज़ें हम लोग नहीं देखते हैं। हम लोग रोड पे चलते हैं तो बहुत स्पीड से चलते हैं, आगे पीछे नहीं देखते हैं। हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो गाड़ी बहुत स्पीड से चला रहे होते हैं। हम प्रिकॉशंस नहीं रखते, हम बहुत काम आ, काम को बहुत स्पीड से करने में विश्वास रखते हैं ना। आप दिन में ऑफिस में जा रहे हो तो ऑफिस में भी काम स्पीड से करना चाहते हो। कोई भी काम आपके लाइफ में, आपके 24 फोर आवर्स डे में जो भी काम होता है, हम क्या करते हैं, स्पीड से करना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि हमारा एक काम स्पीड से हो ताकि हम दूसरे काम को फिर से पकड़ सकें, है ना। तो क्योंकि ज़िंदगी में आजकल बहुत बिजी शेड्यूल चल रहा है, तो ये सब चीज़ें हम लोग करते हैं, सबके साथ होता है, हमारे साथ भी होता है, आपके साथ भी होता है। लेकिन क्या होता है कि हम प्रिकॉशंस भूल जाते हैं। तो ये छोटी-छोटी प्रिकॉशंस है, हमारे ट्रांजैक्शन से संबंधित है, इसलिए हमें इस तरह की प्रिकॉशंस को रखना ज़रूरी है ताकि आने वाले भविष्य में जो भी हज़ार्स हम फेस कर सकते हैं उन्हें हम नहीं करेंगे, है ना। तो ये चीज़ें होती हैं। तो ये मैंने यहाँ पर इंसर्ट किया है और मैं जैसे लॉगिन करूँगा तो मैं अभी बिल्कुल सेफली वेबसाइट्स में चला गया हूँ जो स्टेट बैंक की वेबसाइट्स पे हैं। तो इस तरह से आप ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं कीबोर्ड्स का, virtual कीबोर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए। अब मैं आपको बता देता हूँ कि virtual keyboard की जगह आप अपने सिस्टम के कीबोर्ड्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कंट्रोल पैनल में पहले जाना होता है। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद हम ईज ऑफ एक्सेस सेंटर में क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखते हैं स्टार्ट ऑन स्क्रीन कीबोर्ड, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक कीबोर्ड ओपन हो जाता है। आप यहाँ पर देख रहे हैं ये कीबोर्ड ओपन हुआ है, ये भी एक virtual keyboard है। जैसे कि हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की वेबसाइट में देख रहे थे थोड़ी देर पहले, ये वही कीबोर्ड है, ये भी virtual keyboard है। लेकिन अगर आप किसी बैंक से ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, वहाँ पर ऑलरेडी virtual keyboard है, तो उसकी कोडिंग इस कोडिंग से बहुत बेटर होती है और वो इसे अलाउड नहीं करता है। जहाँ पर कीबोर्ड अवेलेबल नहीं है virtual keyboard, वहाँ पर आप अपने सिस्टम का कीबोर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आप किसी भी ट्रांजैक्शन में इस कीबोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी अमाउंट, जो भी ट्रांजैक्शन, जो भी पासवर्ड, जो भी यूज़र आईडी आपने इंसर्ट करनी है, उन सब में आप इन, इस कीबोर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ और ये मेरा कीबोर्ड है और मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पर 500 एंट्री करूँगा तो यहाँ पर 500 इंसर्ट हो रहा है। तो इस तरह से आप कीबोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं और virtual keyboard का इस्तेमाल करके हम अपने जो आईडी और यूज़र आईडी और पासवर्ड्स है उन्हें अपने पास तक ही सीमित रख सकते हैं। तो यही था इस वीडियो में। इस तरह के और वीडियोस देखने के लिए, ANTIVIRUS से संबंधित जानकारी, STOCK MARKET के लाइव चार्ट्स को देखने के लिए देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप उस मार्केट में इन्वॉल्व हैं और आपके फ्रेंड्स भी है तो आप अपने फ्रेंड्स को भी हमारे लाइव चार्ट्स जो छः छः घंटे की पूरे दिन के सेशन के लाइव चार्ट्स है वो सिर्फ तीन मिनट में कॉम्प्रेस करके हमने अपने चैनल पर लोड किए हैं, वो सब आप रेफर कर सकते हो। सिर्फ सिर्फ एक शर्त है कि आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक।